Avi_Mak_Education में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम 100 महत्वपूर्ण कंप्यूटर सामान्य ज्ञान के प्रश्नोत्तर देखेंगे। आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, आपके लिए ये मोस्ट आईएमपी रहेगा। किसे कंप्यूटर का जन्मदाता कहा जाता है? चार्ल्स बेबेज को। किस परिपथ का प्रयोग कंप्यूटर में स्मृति यंत्र के रूप में किया जाता है? कंपैरेटर का उपयोग किया जाता है स्मृति यंत्र के रूप में। कंप्यूटर में मौलिक प्रायोजित आ के लिए ए एन डी का प्रयोग किस लिए किया जाता है? घटाने के लिए किया जाता है। इलेक्ट्रॉनिक मेल के जनक कौन है? Arthur C Clarke. Arthur C Clarke याद रखिएगा, ईमेल के जनक। किसी संगठन के इंट्रोडक्टरी वेब पेज को क्या कहा जाता है? होम पेज कहा जाता है। कई बार ये जो क्वेश्चन है वो पूछा जा चुका है, तो याद रख लीजिएगा। किसने सूचना प्रदर्शन का नया रूप वर्ल्ड वाइड वेब सृजित किया है? कई बार पूछा गया है। टिम बर्नर्स-ली। डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म क्या होता है? वर्ल्ड वाइड वेब, ये भी पूछा जा चुका है। और, और इसका जो नया रूप किसने दिया है? तो टिम बर्नर्स-ली ने दिया है, याद रखिएगा। पहले विकसित कंप्यूटर भाषा कौन सी है? पहली, अ, विकसित कंप्यूटर भाषा है कोबोल। किस दृष्टि के अनुसार किसी पर्सनल कंप्यूटर के सीडी रोम ड्राइव का वर्गीकरण किया जाता है? अभिधारण काल के आधार पर किया जाता है। डिस्क पर भंडारण हेतु किसी डेटा फाइल का आकार छोटा करने के लिए उसके संसाधन को क्या कहा जाता है? न्यूनीकरण कहा जाता है। एक कंपैक्ट डिस्क किस प्रकार की डाटा भंडारण पद्धति होती है? चुंबकीय होती है, जिसे हम सीडी कहते हैं, उसका पूरा नाम होता है कंपैक्ट डिस्क। कंप्यूटर में आईसी का अर्थ क्या होता है? इंटीग्रेटेड सर्किट होता है, जिसे हिंदी में एकीकृत आवेश कहा जाता है। कई बार पूछा गया है आईसी का फुल फॉर्म, याद रख लीजिएगा, इंटीग्रेटेड सर्किट। सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में डब्ल्यू एल एल का पूर्ण रूप क्या है? डब्ल्यू एल एल का होगा wireless local loop. Wireless local loop याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। कंप्यूटर वायरस क्या होता है? तो एक विशेष प्रकार का कंप्यूटर प्रोग्राम है। तो वायरस क्या है? एक प्रकार का प्रोग्राम किया हुआ होता है, तो वो भी एक प्रोग्राम ही है। कंप्यूटर के लिए आईसी चिप आमतौर पर किस तत्व से बनाई जाती है? सिलिकॉन से बनाई जाती है आईसी चिप, कई बार ये भी पूछा जा चुका है। कंप्यूटर के प्रोसेसर की गति को मापा जाता है, हर्ट्ज में मापा जाता है। कंप्यूटर प्रौद्योगिकी में सी एक रिक्त स्थान भाषा है, तो निम्न स्तरीय भाषा है सी।
क्लिकजैकिंग क्या है? कंप्यूटर इंजीनियर का एक रूप है। आगे देखते हैं। भारत का पहला कंप्यूटर रिक्त स्थान में स्थापित किया गया था, तो भारतीय सांख्यिकी संस्थान कोलकाता में यह स्थापित किया गया था। विश्व के पहले कंप्यूटर का क्या नाम था? एनियाक नाम था। विश्व का पहला कंप्यूटर एनिएक किस देश के द्वारा विकसित किया गया था? संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा किया गया था, USA, United State of America. Bharat का पहला कंप्यूटर का नाम क्या था? सिद्धार्थ। भारत का पहला कंप्यूटर सिद्धार्थ, नाम याद रखिएगा। डाटा के प्रेषण की गति को मापने के वाले, मापने वाले एक्ट को सामान्यतः क्या कहते हैं? बीट प्रति सेकंड कहते हैं। क्या कहते हैं? बीट प्रति सेकंड, बीपीएस। किस क्षेत्र में स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर सबसे अधिक उपयोगी होती है? प्रकाशन में होती है। किसने इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किया था? जे एस किल्बी ने किया था। J S Kilby IC chip याद रखिएगा, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप। कंप्यूटर प्रौद्योगिकी में असेंबली भाषा के लिए किस संकेत का प्रयोग किया जाता है? असेंबलर का किया जाता है, असेंबलर। एचटीएमएल में N O S H A D E किसका प्रतीक है? रेखा के गहरे धूसर रंग का प्रतीक है। कंप्यूटर द्वारा प्रयोग किए जाने वाले प्रोग्राम और डेटा कहाँ उपलब्ध होते हैं? प्रोसेसिंग यूनिट में उपलब्ध होते हैं। किस सूचना प्रौद्योगिकी कंपनी ने एमएमएक्स टेक्नोलॉजी की शुरुआत की? एप्पल ने की है। कंप्यूटर विज्ञान में किलोबाइट का मान कितना बाइट होता है? 1024 बाइट होता है, वन के बी यानी 1024 बाइट। कंप्यूटरों की आईसी चिप प्रायः किस पदार्थ की बनी होती है? सिलिकॉन की बनी होती है। सीडी रोम डिस्क को पढ़ने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ध्वनि कार्ड का प्रयोग जो है वो किया जाता है। उस युक्ति को क्या कहा जाता है जो लंबी दूरी से संचरणों को के स्वरूप में अंकीय संकेतों को अनुरूप संकेतों में बदल देती है? तो उसे कहा जाता है मॉडेम। अब मॉडेम का जो फुल फॉर्म है कई बार पूछा जा चुका है। Modem, modular demodulator, modulator demodulator इसका फुल फॉर्म होता है, याद रख लीजिएगा, कई बार ये पूछा जा चुका है।
आलेख पाठ, ध्वनि, वीडियो तथा एनिमेशन के संयोजन में सूचना को क्या कहा जाता है? बहुसंसाधन कहा जाता है। आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम किस वर्ष हुई थी? सन 1946 को हुई थी। कंप्यूटर के क्षेत्र में महान क्रांति की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? सन 1960 में हुई थी। कंप्यूटर के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए कंप्यूटर साक्षरता दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो 2 दिसंबर को मनाया जाता है कंप्यूटर जागरूकता, कंप्यूटर साक्षरता दिवस, कंप्यूटर के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए। सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में सीपीयू का पूर्ण रूप क्या है? सीपीयू कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट क्या होता है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कई बार पूछा जा चुका है। इसमें एक एमयू होता है, मेमोरी यूनिट, और एक एएलयू होता है, अरिथमेटिक एंड लॉजिकल यूनिट। तो ये तीन चीज़ इसमें होती है सीपीयू में। आगे देखते हैं, कंप्यूटर में गणना और तुलना करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? एएलयू का किया जाता है। एएलयू का पूर्ण रूप क्या है? अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। तो ये कई बार पूछा जा चुका है, याद रखिएगा। और किसके लिए उपयोग होता है? तो गणना और तुलना, मैथ से रिलेटेड जो भी है वो एएलयू काम करता है। कंप्यूटर को हिंदी में क्या कहा जाता है? संगणक कहा जाता है, याद रखिएगा, संगणक। कंप्यूटरों के सीपीयू का मुख्य कार्य क्या होता है? गणना और प्रोसेसिंग करना होता है। कंप्यूटरों में किसके द्वारा इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है? तो सीपीयू द्वारा किया जाता है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट द्वारा। कंप्यूटरों को रिक्त स्थान बुद्धि की संज्ञा दी गई है, कृत्रिम बुद्धि। क्या कहा गया है? कृत्रिम बुद्धि। सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में ईडीपी का पूर्ण रूप क्या है? Electronic data processing, EDP, electronic data processing. Computer process में इंफॉर्मेशन को क्या कहा जाता है? डेटा कहा जाता है। जो इंफॉर्मेशन होती है उसको क्या कहते हैं? डेटा। कंप्यूटर के कितने प्रकार हैं? पांच प्रकार के कंप्यूटर होते हैं। दुनिया का सबसे तेज कंप्यूटर कौन सा है? फुगाकू सुपर कंप्यूटर है। कौन सा है? फुगाकू सुपर कंप्यूटर। सामान्य रूप से प्रयोग किया जाने वाला कंप्यूटर कौन सा है? डिजिटल कंप्यूटर है।
विश्व के पहला सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? सीडीसी 6600। विश्व का पहला super computer C D C six double six double zero. किस पीढ़ी के कंप्यूटर में कंप्यूटर से मल्टी प्रोग्रामिंग का प्रयोग शुरू हुआ? तीसरी पीढ़ी से मल्टी प्रोग्रामिंग जो है वो शुरू हुआ था। चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? आयरन ऑक्साइड की परत होती है चुंबकीय डिस्क पर, यानी सीडी और डीवीडी जो होता है उसमें क्या होता है? आयरन ऑक्साइड की परत लगी होती है जो चमकती रहती है। किसी पीढ़ी के कंप्यूटर को माइक्रो प्रोसेसर कहते हैं। चतुर्थ पीढ़ी के कंप्यूटर को माइक्रो प्रोसेसर कहा जाता है। डेटा कंप्यूटर किसके सिद्धांत के अनुसार कार्य करता है? गणना पे कार्य करता है। कंप्यूटर के कीबोर्ड में कितने फंक्शन की होते हैं? मोस्ट टाइम भी कई बार पूछा जा चुका है। 12 फंक्शन की होते हैं, एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक, तो टोटल 12 होते हैं फंक्शन की। कंप्यूटर के मेमोरी में कार्य को कौन प्रदर्शित करता है? मॉनिटर प्रदर्शित करता है। जो भी हम डेटा इनपुट करते हैं फिर वो सीपीयू में जाता है, वहाँ से प्रोसेस होकर हमें मॉनिटर में दिखाई देता है। सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में एलसीडी का पूर्ण रूप क्या है? एलसीडी लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले। क्या होता है? लिक्विड क्रिस्टल डिस्प्ले कई बार पूछा जा चुका है, मोस्ट टाइम पे है, याद रख लीजिएगा। सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में ओसीआर का पूर्ण रूप क्या है? ओसीआर ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन, तो ये भी याद रखिएगा, ये भी कई बार पूछा जा चुका है। सीडी को कॉम्पैक्ट डिस्क के अलावा और किस नाम से भी जाना जाता है? तो ऑप्टिकल डिस्क भी कहा जाता है। सीडी का फुल फॉर्म क्या होता है? कॉम्पैक्ट डिस्क। लेकिन पूछा जाए कि और एक नाम क्या है तो ऑप्टिकल डिस्क भी सीडी को कहा जाता है। कंप्यूटर का मुख्य कार्यकारी इकाई को क्या कहा जाता है? मदरबोर्ड कहा जाता है। क्या है ये? मुख्य कार्यकारी इकाई है। मदरबोर्ड के बिना कंप्यूटर नहीं चल सकता और सीपीयू के अंदर होता है मदरबोर्ड। सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र में आईबीएम का पूर्ण रूप क्या है? इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। आईबीएम का काफी बार पूछा जा चुका है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन याद रखिएगा। संपूर्ण कंप्यूटर प्रणाली के प्रेषण को कौन नियंत्रित करता है? मदरबोर्ड जो है वो नियंत्रित करता है। बेसिक कंप्यूटर भाषा का विकास किसने किया था? जॉन जी केमी ने किया था बेसिक कंप्यूटर भाषा का विकास। जब किसी प्रोग्राम को चित्र के रूप में प्रदर्शित किया जाता है तो उसे क्या कहा जाता है? फ्लो चार्ट कहते हैं। चित्र के रूप में यदि प्रदर्शित हो रहा है तो उसे फ्लो चार्ट कहा जाता है।
कोबोल एक प्रकार की कंप्यूटर भाषा है। इसका प्रयोग मुख्य रूप से किस कार्य के लिए किया जाता है? तो व्यवसाय कार्य के लिए किया जाता है कोबोल का प्रयोग। कौन सी कंप्यूटर भाषा उच्च स्तरीय अंग्रेजी भाषा के समान है? वो है कोबोल। इंटरनेट में प्रयोग होने वाली कंप्यूटर भाषा को क्या कहा जाता है? जावा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जावा। वेब सर्विस के लिए मुख्य रूप से किस ऑपरेटिंग प्रणाली का प्रयोग किया जाता है? यूनिक्स का प्रयोग जो है वो किया जाता है। किस नंबर सिस्टम का प्रयोग कंप्यूटर में डेटा स्टोर और गणना करने के लिए किया जाता है? तो बाइनरी सिस्टम जो है उसका प्रयोग किया जाता है। इसमें दो होते हैं शब्द, तो वो भी याद रखिएगा, जीरो और एक होता है। क्या होता है? जीरो और एक, बाइनरी यानी दो। कंप्यूटर मेमोरी की सबसे छोटी इकाई को क्या कहते हैं? बिट कहते हैं। कंप्यूटर स्टोरेज की सबसे बड़ी इकाई कौन सी है? टीबी है। टीबी से आगे भी जो है वो आता है, लेकिन यहाँ पर हम याद रखेंगे TB, terabyte. Binary number system में कितने अंक होते हैं? दो अंक होते हैं। कंप्यूटर में अक्षरों तथा चिन्हों को बाइट में एकत्र करने की विधि को क्या कहते हैं? कोडिंग सिस्टम कहते हैं। कंप्यूटरों में सूचनाओं को किस रूप में एकत्रित किया जाता है? डिजिटल डेटा के रूप में एकत्रित किया जाता है। ये भी कई बार पूछा जा चुका है। कंप्यूटर की भौतिक बनावट को क्या कहा जाता है? हार्डवेयर कहते हैं। हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दो होता है, लेकिन भौतिक बनावट पूछा जाए तो याद रखिएगा हार्डवेयर। सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र में डीओएस का पूर्ण रूप क्या है? डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। जो पुराने कंप्यूटर थे, सबसे पहले जो आए थे वो डब्बे वाले, तो उसमें क्या चलता था? डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम चलता था। इसमें आगे बढ़ते हैं। किसके तकनीक किसके तकनीकी के द्वारा कंप्यूटर के हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर में संबंध स्थापित किया जाता है? इंटरफेस के द्वारा किया जाता है। टेली सॉफ्टवेयर का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? अकाउंटिंग के लिए किया जाता है टेली का प्रयोग। आगे देखते हैं, एक कंप्यूटर में दो प्रोसेसर लगाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? पैरेलल प्रोसेसिंग कहते हैं। एक कंप्यूटर में दो प्रोसेसर, पैरेलल प्रोसेसिंग। कोई भी उपयोगकर्ता किस ऑपरेटिंग सिस्टम के माध्यम से एक साथ कई कंप्यूटरों को ऑपरेट कर सकता है? तो वो है टाइम शेयरिंग। सीडीए का पूर्ण रूप क्या है? Computer aided design, CDA. અહીં સીએડી આવશે, C A D, CAD, computer aided design.
कंप्यूटर प्रौद्योगिकी क्षेत्र एचटीएमएल का पूर्ण रूप क्या है? एचटीएमएल का पूर्ण रूप कई बार पूछा जा चुका है, हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। क्या होता है? Hyper text markup language. यहाँ पे ऐसे क्वेश्चन लिए गए हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हो और आपके लिए उपयोगी हो। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और सभी दोस्तों को वीडियो शेयर भी कर दीजिएगा। यदि आप नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को प्रेस कर दीजिए। दो या उससे अधिक नेटवर्कों को जोड़ने वाले डिवाइस को क्या कहते हैं? गेटवे कहते हैं। क्या कहते हैं? गेटवे। कौन कंप्यूटर को इंटरनेट से जोड़ने में मदद करता है? ब्राउज़र। जो वेब ब्राउज़र होते हैं वो हमें इंटरनेट से जोड़ने में मदद करते हैं। किसी भी वेबसाइट के एड्रेस को क्या कहा जाता है? यूआरएल, यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर। इसका पूरा नाम होता है। यूआरएल का पूरा नाम भी याद रख लीजिएगा, ये भी कई बार पूछा जाता है, यूनिवर्सल रिसोर्स लोकेटर यूआरएल। ठीक है। इंटरनेट का पूर्ण रूप क्या है? इंटरनेशनल नेटवर्क होता है। भारत में इंटरनेट की सुविधा किस वर्ष शुरू हुई? वर्ष 1995 में शुरू हुई थी इंटरनेट की सुविधा भारत में। कीबोर्ड को हिंदी में क्या कहते हैं? कुंजी पटल कहते हैं। क्या कहते हैं? कुंजी पटल कीबोर्ड को हिंदी में। विंडोज सॉफ्टवेयर का निर्माण किस कंपनी के द्वारा किया गया? आईबीएम के द्वारा किया गया। आईबीएम का फुल फॉर्म हम आगे देख चुके हैं, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन होता है। विश्व में सर्वाधिक कंप्यूटर किस देश में है? संयुक्त राज्य अमेरिका में है। कंप्यूटर में संचित फाइलों के समूह को क्या कहा जाता है? डायरेक्टरी कहा जाता है। किसी डेटाबेस के डेटा फाइलों की सूची को क्या कहते हैं? डेटा डिक्शनरी कहते हैं। निर्वात ट्यूब का प्रयोग किस पीढ़ी के कंप्यूटर में किया गया था? तो प्रथम पीढ़ी में जो है वो निर्वात ट्यूब का प्रयोग किया गया था। तो तब बड़े बड़े कंप्यूटर से है जो वो हुआ करते थे और निर्वात ट्यूब जो उसमें लगाया जाता था। कंप्यूटर में नई स्लाइड के लिए किस शॉर्टकट की वर्ड का प्रयोग किया जाता है? कंट्रोल प्लस एन का प्रयोग जो है वो किया जाता है। ये शॉर्टकट की है नई स्लाइड के लिए। कंप्यूटर में विंडो किसका एक प्रकार है? सॉफ्टवेयर का एक प्रकार है विंडो। कंप्यूटर वायरस जो एक विशेष प्रकार का कंप्यूटर प्रोग्राम है, यह कंप्यूटरों में किसे क्षति पहुंचाते हैं? तो यह कंप्यूटर के प्रोग्रामों को नष्ट कर देता है। तो जो वायरस है वो भी एक तरह का प्रोग्राम है, लेकिन यदि वो कंप्यूटर में आ जाता है तो दूसरे प्रोग्राम जो होते हैं उसको नष्ट कर देता है, तो इस, उस जिस वजह से कंप्यूटर चलना बंद हो जाता है।
परम सुपर कंप्यूटर जो एक भारतीय सुपर कंप्यूटर है, इसका निर्माण किस संस्था के द्वारा किया गया था? सी डेक के द्वारा किया गया था। परम जो कंप्यूटर है सुपर कंप्यूटर, वो भारत का पहला सुपर कंप्यूटर है, याद रखिएगा, और सी डेक के द्वारा इसका विकास किया गया था। कंप्यूटर भाषा में फाइलों को क्या कहा जाता है? डॉक्यूमेंट कहा जाता है फाइल को। किसे कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है? तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी सीपीयू को कंप्यूटर का मस्तिष्क कहा जाता है। किसके द्वारा कंप्यूटर नेटवर्क को बाहरी आक्रमण से बचाया जाता है? तो फॉर्मेटिंग के द्वारा बाहरी आक्रमण को आक्रमण से बचाया जाता है। कंप्यूटर प्रोग्राम के लिए किस भाषा का विकास सर्वप्रथम किया गया था? तो फोरट्रेन भाषा का विकास जो है वो पहले किया गया था। तो फोरट्रेन याद रखिएगा, ये भी पूछा जाता है। तो दोस्तों हमने ये सौ क्वेश्चन यहाँ पर देखे, वीडियो यहाँ पर समाप्त होता है। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, कमेंट करें, अपने सभी दोस्तों को वीडियो शेयर करें। चैनल सब्सक्राइब करना बाकी हो तो सब्सक्राइब करिए और बेल को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले जितने भी वीडियो है आप तुरंत देख पाए, आपको वेट नहीं करना पड़े। Thanks for watching my video.